तो यार कैसे हैं आप लो तो यार हीरो ने अपने एक्स्टेम 200S को रिसेंट्ली लॉंच किया है उसकी प्राइसिंग लगभग 98,500 और कार्बॉरेट इंजिन फ्यूल इंजेक्टेटी मॉडल की गिम्मत एक लग 5,000 रखी है तो यार हीरो की इसकी पीछे मोटिव क्या था तो और पलसर की RS200 जो कि यहां पर काफी दिनों से राज कर रही है तो यार हीरो ने सोचे कि इस ग्रेट को क्यों ना फिल कह जा है और इसे लॉंच किया है तो यार इस रेंज में दो गाडियां और है एक्स पल्स 200 और 200 टी और अब यार 200S भी है इसी सीरीज में इस गाड़ी के कुछ टॉप फाइफ फीचर के बारे में बात करूंगा जो कि आर आपको काफी पसंद आएगा तो चलो सुरू करते हैं पहला फीचर जो में काफी अच्छा लगा है और वह है फेयर ओफरिंग इस केटिगरी में 200S जो है पूरी तरह 200R की तरह ही दिखते है बट उसमें एक जो आपकी जो शाल्ट को में खूर सीचिटिंग में फर ने में दे खी तरह बहुते हैं यह और फूट पेडल में जाल काफी काफी जाए पोजिशन पर तो पोजिशन से इस अच्छी बनती है जुक को नहीं पड़ता और अच्छी बाड़ी पॉस्चर रहती है दुसरे फं एक्स्ट्रेम 200S में फुल LED headlamp गया जोड़े sporty look के साथ rounded नहीं है तो यार काफी उससे काफी sporty look आता है और काफी जहर दिखता है और यह एक्स्ट्रेम 200S यह तीसरी गाड़ी है हीरो के motocorp में जो पूरी fully loaded LED light से बनी हुई है और यार यह वादा करती है कि आपको यार तो काफी काफी अच्छा elimination मिलेगा तो यार देखते हैं कि कितना elimination देती है और अगर तीसरे function के बात की जाए तो LED instrument cluster अब यार यह इस bike का सबसे interesting और सबसे factual प्रोसेस है पार्ट है इसमें यार कोई डाउट नहीं है कि फुली लोड़ेट बाइक बनाई है एक्स्ट्रीम के नाम से तो यार इसमें एडवांस LED instrument cluster में क्या क्या आते हैं Bluetooth का नेक्टिविटी है हाँ यार Bluetooth मैं जब इसको सुना तो यार मेरे तोते उड़ गये बाइक में Bluetooth का नेक्टिविटी वाह और यार नेविगेशन गियर पोजिशनिंग इंडिकेटर और सर्विस रिमाइंडर भी आता है तो यार यह बहुत सभी फीचर है इसके लावा जैसे इसके साथ तो यार मुझे ब्लूटूथ का फीचर हो काफी पसंद आया है मतलब अब यह दिन दूर नहीं कि चलो भीया निकल लो अगले फीचर के बात करते हैं रिफाइंड इंजन तो यार हिरो ने इस बार अपने 200 एक्स्ट्रीम में वही अपने 200 आर वाला ही 199.6 CC का एयर कुल्ड सिंगर सिलेंडर मोटर लगाया है जो की 18.1 का होर्स पावर वाला एट थाओजन आर्पीम पर पावर जनरेट करता है और 17.1 नैनो मिटर पर न्यूटन मिटर पर टार्क जनरेट करता है 6500 आर्पीम पर और यार यह 5 यूनिट गेर बॉक्स की साथ आता है तो यार कम से कम 6 यूनिट गेर बॉक्स देने ही चाहिए लेकिन चला यार कोई नहीं अब यार अगला फीचर है एक्स्ट्रीम 200 एस वह जैसी कि मैंने पहले बताए कि 98500 के आसपास एक्स्ट्रूरूम की क अगर आपको वीडियो पसे लाइक करना सब्सक्राइब करना और प्लीज शेयर करना यार यार लाइक करोगे तो मेरे बहुत बढ़ता है और आप चैनल गुरू करने मदद मिलती है तो यार धन्यवाद बाई बाई